Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Corona virus cases की तादाद अड़तीस हज़ार चार सौ बाईस हो गई। हलाक होने वाले अफराद की मजमूई तादाद एक हज़ार आठ सौ पचास तक जा पहुँची है। नोवा स्कोशिया में फायरिंग के वाक़े में हलाक होने वालों की तादाद तेईस हो गई। पुलिस की जानिब से मजीद तहकीकात जारी है। क्यूबेक में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद एक हज़ार से तजावुज़ कर गई। बीस हज़ार एक सौ छब्बीस मुतासर हुए हैं। वैंकूवर में चिकन प्रोसेसिंग प्लांट को कोरोना वायरस फैलने के बाद बंद कर दिया गया। अट्ठाईस मुलाजमीन में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई थी। अमेरिका में कोरोना वायरस की वबा से एक दिन में रिकॉर्ड दो हज़ार सात सौ पचास अमवात, हलाकतें पैंतालीस हज़ार हो गईं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने साठ रोज़ के लिए अमेरिका में इमिग्रेशन मुअत्तल कर दी। ट्रंप का कहना था कि अभी इमिग्रेंट्स के मामले में बहस करने का वक्त नहीं है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पच्चीस लाख अस्सी हज़ार के करीब जा पहुँची है, जबकि इससे हलाकतें एक लाख अठहत्तर हज़ार नौ सौ हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने उन तलबा के लिए एक नए हंगामी पैकेज का ऐलान किया है, जिनकी तालीम और मुलाजमत के इम्कानात कोरोना वायरस की वजह से मुतासर हुए हैं। उनका कहना था कि पोस्ट सेकेंडरी तालिब इल्मों को बारह सौ पचास डॉलर हर माह अदा किए जाएँगे। इस पैकेज का आगाज़ अगस्त से होगा। ट्रूडो का कहना था कि माजूर और उनके देखभाल करने वालों के लिए इस इमदाद को सत्रह सौ पचास डॉलर तक बढ़ाया जाएगा।
Right now, you might be worried about how to make ends meet. You probably can't work your normal job, and that might be a big problem for rent or for groceries. So we're bringing in the Canada Emergency Student Benefit to help. With this benefit, you'll get $1,250 a month from May to August. And if you take care of someone else or have a disability, that amount will go up to $1,750 each month. This benefit is designed for you. If you're a post-secondary student right now, if you're going to college in September, or if you graduated in December 2019. It's there for you even if you have a job, but you're only making up to $1,000 a month. The period covered by the benefit will start on May 1st, and your payments will be delivered through the Canada Revenue Agency.
We'll be working with opposition parties to move forward on legislation to put this new benefit in place.
Trudeau का कहना था कि अपनी कम्युनिटीज़ के लिए रजाकाराना तौर पर काम करने वाले तालिब इल्मों को एक हज़ार से पाँच हज़ार डॉलर तक माहाना अदा किए जाएंगे। जस्टिन ट्रूडो ने बताया कि बैरून ममालिक में फंसे बीस हज़ार कैनेडियंस को वापस ला चुके हैं, जबकि उनका कहना था कि इंडिया में फंसे कैनेडियन को वापस लाने के लिए मजीद फ्लाइट्स चलाई जाएंगी।
We are very aware of the challenges faced by Canadians all around the world who want to return to Canada uh, at a time where international flights are extremely limited. Uh, we continue to work with governments around the world, including the Indian government. We have welcomed over the past month uh, about 20,000 Canadians home through repatriation flights. Uh, they all uh, go into quarantine when they're home to make sure that they're not increasing the risk of COVID 19 to everyone else. Uh, but it is important to be able to bring home Canadians. Uh, there are particularly high demands in some parts of the world, uh, including India, that we are working very, very hard day and night to try and resolve. There have been many flights back from India, but there is a need for more.
Conférence de presse d'aujourd'hui.
Bonne journée.
Canada में कोरोना वायरस फैलने का सिलसिला जारी है। मजीद एक हज़ार पाँच सौ अस्सी अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है, जिसके बाद मुल्क में कोरोना वायरस केसेस की तादाद अड़तीस हज़ार चार सौ बाईस हो चुकी है। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
कनाडा में कोरोना वायरस फैलने का सिलसिला जारी है। मजीद एक हज़ार पाँच सौ अस्सी अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है, जिसके बाद मुल्क भर में कोरोना वायरस केसेस की तादाद अड़तीस हज़ार चार सौ बाईस हो चुकी है। कोरोना वायरस के बायस कनाडा में हलाक होने वाले अफराद की मजमूई तादाद एक हज़ार आठ सौ पचास तक जा पहुंची है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक सबसे ज़्यादा अफराद क्यूबेक में मुतासिर हुए हैं, जिनकी तादाद बीस हज़ार एक सौ छब्बीस तक पहुंच चुकी है और क्यूबेक में हलाकतों की तादाद एक हज़ार इकतालीस हो गई है। ऑन्टेरियो में मुतासर अफराद की तादाद ग्यारह हज़ार आठ सौ के करीब है, जबकि मजीद अफराद जान की बाजी हार गए, जिसके बाद हलाकतों की मजमूई तादाद सात सौ हो गई है। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि सूबा ऑन्टेरियो कम्युनिटी सपोर्ट एसोसिएशन के साथ मिलकर काम कर रहा है और ग्यारह मिलियन डॉलर खाने, सीनियर्स और माजूर अफराद की देखभाल और दीगर प्रोजेक्ट्स के लिए दिए गए हैं। टोरंटो में कोरोना वायरस केसेस की तादाद तीन हज़ार आठ सौ बीस, जबकि मरने वालों की तादाद दो सौ नब्बे हो चुकी है। अल्बर्टा में तीन हज़ार पचानवे से जायद अफराद मुतासिर हो चुके हैं और वहाँ अमवात की तादाद इकसठ है। ब्रिटिश कोलंबिया में एक हज़ार सात सौ चौबीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए। सूबे में अमवात की तादाद सतासी है।
नोवा स्कोशिया में फायरिंग के वाक़े में हलाक होने वालों की तादाद तेईस हो गई है। पुलिस का कहना है कि सोलह क्राइम सीन्स पर मुफस्सिल और पेचीदा तहकीकात जारी है, जिसमें पांच जली हुई इमारतें शामिल हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
नोवा स्कोशिया में फायरिंग के वाकये में हलाक होने वालों की तादाद तेईस हो गई है। पुलिस का कहना है कि 16 क्राइम सीन्स पर मुफस्सिल और पेचीदा तहकीकात जारी है, जिसमें पांच जली हुई इमारतें शामिल हैं।
आरसीएमपी का ख्याल है कि कत्ल और आतिशज़नी की वारदातें सिर्फ एक ही शख्स ने की हैं। मुश्तबा शख्स को पुलिस ने इतवार के रोज एनफील्ड में गैस स्टेशन के बाहर गोली मारकर हलाक कर दिया था। इब्तदाई तहकीकात में सिर्फ उन्नीस अफराद की मौत की तस्दीक हुई थी। ताहम सर्च ऑपरेशन की तकमील के बाद आरसीएमपी ने मुलजिम समेत तेईस अफराद की इस वाक़े में हलाकत की तस्दीक की है। हमलावर ने पुलिस की वर्दी पहन रखी थी और इसने हमले के लिए पुलिस की ही गाड़ी को इस्तेमाल किया। पुलिस हुकाम का कहना है कि बारह घंटे तक जारी रहने वाले मुकाबले के बाद हमलावर को भी हलाक कर दिया गया।
क्यूबेक में कोरोना वायरस के बायस मजीद एक सौ दो अफराद हलाक हो गए, जिसके बाद सूबे में वायरस से मजमूई हलाकतों की तादाद एक हज़ार से तजावुज़ कर गई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में कोरोना वायरस से क्यूबेक सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है। क्यूबेक में कोरोना वायरस के बायस मजीद एक सौ दो अफराद हलाक हो गए, जिसके बाद सूबे में वायरस से मजमूई हलाकतों की तादाद हजार से तजावुज़ कर गई है। क्यूबेक में कोरोना वायरस के बीस हजार एक सौ छब्बीस केसेस सामने आ चुके हैं, जिनमें से एक हजार दो सौ चौबीस अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं, जिनमें से दो सौ एक आई सी यू में दाखिल हैं। क्यूबेक में कोरोना वायरस के एक डॉक्टर की भी मौत वाक़ हो चुकी है और सूबे में वायरस से किसी भी डॉक्टर की पहली मौत है। कोरोना वायरस के बायस मरने वाले डॉक्टर की उम्र चवालीस साल थी। सूबे के प्रीमियर का कहना है कि मुअम्मर अफराद की रिहाइश गाँव में हेल्थ वर्कर्स तैनात कर रहे हैं और अमले की किल्लत को पूरा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हमारी हुकूमत मईशत की बहाली के मुख्तलिफ ऑप्शंस पर भी गौर कर रही है और महकमा सेहत की सिफारिशात की रोशनी में कारोबारों को बतदरीज खोला जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि आने वाले दिनों में सूबे की जानिब से लॉकडाउन में नरमी की तवक्को है।
वैंकूवर चिकन प्रोसेसिंग प्लांट में अट्ठाईस मुलाजमीन में कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बत आया है, जिसके बाद प्लांट को बंद कर दिया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
वैंकूवर चिकन प्रोसेसिंग प्लांट में अट्ठाईस मुलाजमीन में कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बत आया है, जिसके बाद प्लांट को बंद कर दिया गया। पब्लिक हेल्थ हुकाम की जानिब से मशरकी वैंकूवर के चिकन प्रोसेसिंग प्लांट में कोरोना के फैलाव की निशानदही की गई थी। इतवार के रोज एक मुलाजिम में कोरोना वायरस का टेस्ट मुस्बत आने के बाद हुकाम ने प्लांट के इकहत्तर मुलाजमीन का टेस्ट किया था, जिनमें से सत्ताईस में कोरोना वायरस की तशखीस हुई। हेल्थ अथॉरिटी का कहना है कि प्लांट से भेजी जाने वाली मुर्गी की मसनूआत को वापस नहीं मंगवाया जा रहा, क्योंकि इस बात का कोई सबूत नहीं है कि खाना वायरस की मुंतकली का मुमकिन जरिया या रास्ता है। वी सी एच की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि कोविड नाइन्टीन की ट्रांसमिशन से मुतालिक खाने या खाने की पैकेजिंग के मुतासिर होने की कोई इतला नहीं मिली है।
अमरीका में कोरोना से हलाकतें पैंतालीस हज़ार हो गईं, जबकि इससे मुतासरा अफराद आठ लाख से ज़्यादा हैं। माहिरीन का कहना है कि सर्दियों में कोरोना की दूसरी लहर मौजूदा वबा से ज़्यादा ख़तरनाक होगी। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
अमरीका में कोरोना वायरस की वबा से एक दिन में रिकॉर्ड दो हज़ार सात सौ पचास अमवात हुई, जबकि चौबीस घंटों में कोरोना के चालीस हजार नए मरीज सामने आ गए। अमरीका में कोरोना से हलाकतें पैंतालीस हजार हो गईं, जबकि इससे मुतासरा अफराद आठ लाख से ज़्यादा हैं। अमरीकी माहिरीन का कहना है कि सर्दियों में कोरोना की दूसरी लहर मौजूदा वबा से ज़्यादा ख़तरनाक होगी।
अमरीका कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि इससे हलाकतें भी दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क में कोरोना वायरस के बाद सबसे ज़्यादा अमवात हुई हैं, जहां अब तक इस मूजी वबा से उन्नीस हज़ार छः सौ तिरानवे अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि दो लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ पचपन कोरोना मरीज अब तक रिपोर्ट हुए हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से मजमूई हलाकतें पैंतालीस हज़ार तीन सौ तैंतालीस हो गईं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद आठ लाख उन्नीस हज़ार एक सौ पचहत्तर हो गई है। अमरीका के अस्पतालों में छः लाख नब्बे हज़ार आठ सौ उनसठ कोरोना मरीज ज़ेर इलाज हैं, जिनमें से चौदह हज़ार सोलह की हालत तशवीशनाक है, जबकि बयासी हज़ार नौ सौ तिहत्तर कोरोना मरीज अल्लाह ताला की रहमत से अब तक शिफायाब हो चुके हैं।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है, मेरी तरजीह अमरीकियों की नौकरियों को महफूज बनाना है। वायरस से मुतासर होने वालों की नौकरियां इमिग्रेंट्स को मिलना नाइंसाफ़ी होगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 60 रोज़ के लिए अमरीका में इमिग्रेशन मुअत्तल करते हुए कहा कि वायरस से मुतासर होने वालों की नौकरियां इमिग्रेंट्स को मिलना नाइंसाफ़ी होगी। तफसीलात के मुताबिक कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा ममालिक में अमरीका सर फहरिस्त है, जहां हलाकतों की तादाद पैंतालीस हज़ार से ज़ायद हो चुकी है। अमरीकी सदर की जानिब से रोज़ाना होने वाली सैकड़ों हलाकतों के बावजूद मुसलसल मुल्क को दोबारा खोलने के बयानात आ रहे हैं। हालिया बयान में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि मेरी तरजीह अमरीकियों की नौकरियों को महफूज बनाना है। वायरस से मुतासर होने वालों की नौकरियां इमिग्रेंट्स को मिलना नाइंसाफ़ी होगी। उन्होंने कहा कि हमने पहले अमरीकी मुलाजमीन को महफूज करना है, इसलिए अमरीका में इमिग्रेशन साठ रोज़ के लिए मुअत्तल की जा रही है। सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि अभी इमिग्रेंट्स के मामले पर बहस करने का वक्त नहीं है। सदर ट्रंप ने वायरस से मुतासरीन के वेंटिलेटर से मुतालिक बताया कि जनरल मोटर्स फोर्ड इजाफी वेंटिलेटर्स तैयार कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि इस वक्त हमें दुनिया की बेहतरीन मईशत बंद करना पड़ी। वायरस से अमरीका में अमवात की शरह में कमी आ रही है, इसीलिए बीस अमरीकी रियासतों ने कारोबार खोलने की तैयारी कर ली है। सदर ट्रंप ने अमरीकी कारोबारियों और मुलाजमीन के लिए इजाफी पैकेज का ऐलान करते हुए बताया कि कांग्रेस के साथ इजाफी चार सौ बयासी अरब डॉलर्स फंडिंग पर मुज़ाकरात कर रहे हैं। दूसरी जानिब एक हफ्ते के डेड लॉक के बाद अमरीकी सेनेट ने चार सौ चौरासी अरब डॉलर्स का बिल मंजूर किया है, जिसके तहत तीन सौ अस्सी अरब डॉलर्स छोटे कारोबारी हजरात को फराहम किए जाएंगे ताकि वो अपने कारोबार को दोबारा से चला सकें। पचहत्तर अरब डॉलर्स की रकम अस्पतालों को और पच्चीस अरब डॉलर्स की इमदादी रकम कोरोना टेस्ट करने वाली लेबोरेटरीज को फराहम की जाएंगी।
कोरोना वायरस के दुनिया भर में सोलह लाख नवासी हज़ार छियानवे मरीज़ अब भी अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं, जिनमें से सत्तावन हज़ार दो सौ पैंतालीस की हालत तशवीशनाक है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पच्चीस लाख अस्सी हज़ार के करीब जा पहुंची है, जबकि इससे हलाकतें एक लाख अठहत्तर हज़ार नौ सौ हो गई। कोरोना वायरस के दुनिया भर में सोलह लाख नवासी हज़ार छियानवे मरीज अब भी अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं, जिनमें से सत्तावन हज़ार दो सौ पैंतालीस की हालत तशवीशनाक है, जबकि छः लाख नब्बे हज़ार चार सौ चवालीस मरीज़ अल्लाह ताला के फजल करम से इस बीमारी से निजात पाकर अस्पतालों से अपने घरों को लौट चुके हैं। स्पेन में कोरोना के अब तक दो लाख आठ हज़ार एक सौ अठहत्तर मुसद्दिका मुतासरीन सामने आए हैं, जबकि इस वबा से अमवात इक्कीस हज़ार सात सौ सत्रह हो चुकी हैं। इटली में कोरोना से मजमूई अमवात चौबीस हज़ार छः सौ अड़तालीस हो चुकी हैं, जहाँ इस वायरस के अब तक कुल केसेस एक लाख तिरासी हज़ार नौ सौ सत्तावन रिपोर्ट हुए हैं। फ्रांस में कोरोना वायरस के बायस मजमूई हलाकतें बीस हज़ार सात सौ छियानवे हो गईं, जबकि कोरोना केसेस एक लाख अट्ठावन हज़ार पचास हो गए। जर्मनी में कोरोना से कुल अमवात की तादाद पाँच हज़ार छियासी हो गई, जबकि कोरोना के केसेस एक लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ तिरपन हो गए। बरतानिया में कोरोना से अमवात की तादाद सत्रह हज़ार तीन सौ सैंतीस हो गई, जबकि कोरोना के केसेस की तादाद एक लाख उनतीस हज़ार चवालीस हो गई। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद दो हज़ार दो सौ उनसठ हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस पचानवे हज़ार पाँच सौ इक्यानवे हो गए। ईरान में कोरोना वायरस से मरने वालों की कुल तादाद पाँच हज़ार दो सौ सत्तानवे हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस चौरासी हज़ार आठ सौ दो हो गए। चीन में कोरोना से कुल हलाकतें चार हज़ार छह सौ बत्तीस हो गई हैं, जबकि कुल कोरोना केसेस बयासी हज़ार सात सौ अट्ठासी हो गए। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात चार सौ छप्पन हो गई हैं, जबकि इसके मरीजों की तादाद बावन हज़ार सात सौ तिरसठ हो चुकी है। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात एक सौ नौ रिपोर्ट हुई हैं, जबकि इसके मरीजों की तादाद ग्यारह हज़ार छह सौ इकतीस तक जा पहुंची है।
अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।